हेलो नमस्कार दोस्तों, आज कुछ नए अंदाज में आप सभी से मिलाते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो खाना होना बनने वाला है, यहाँ पर खुला खुला में है, बहुत ही अच्छा लग रहा है, बहुत प्यारा लग रहा है। तो दोस्तों आप लोग कैसे हैं ज़रूर कमेंट बताइएगा। और आज है अट्ठारह तारीख, अट्ठारह तारीख के दिनचर्या में आप सभी का स्वागत है। वहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे हस्बैंड जी हैं, हमारे वो वाला घर जो ऊंचे बना हुआ है, और ये हमारा सबसे मेरा सपनों का घर ये था। हम लोग कभी सोचे नहीं थे, पहले ये बना है उसके बाद से वो बना है, लेकिन जब ये बना है तभी वो बना है, ठीक है। तो हमारे लिए ये घर सबसे बड़ा है, हमारे ज़िंदगी का सबसे खुशी का पल, सबसे अच्छा घर यही था जो हमारा घर टूट गया है, क्योंकि इसी के वज-, इसी के बदौलत आज वो घर बना है। नहीं तो अगर ये नहीं बनता तो वो कैसे बनता। धीरे धीरे दोस्तों, आ, हर एक काम धीरे धीरे स्लो में होता है तो अच्छा होता है, छोटे छोटे से ही बड़ा होता है। जैसे कहते हैं ना, एक रुपये के, एक रुपये के वजह से सौ रुपया होता है, तो ऐसे ही ये मेरा जो छोटा सा घर था, इसके वजह से ही आज वो मेरा घर है। और दोस्तों आज का सुबह हम लोग का नए घर में हुआ है। अ, अभी तो खाना इसी में बनेगा दोस्तों, वहाँ पर नहीं बनेगा, क्योंकि यहाँ पर हम लोग आए थे तो पूजा पाठ नहीं हुआ था, तो हम लोग को बहुत दिक्कत में पड़ गए थे, तबीयत तबीयत बहुत ख़राब हो रहा था और इस समय भी ख़राब होता है, इसीलिए उस पर हम लोग जाएंगे तो पूजा पाठ करके जाएंगे। घर बोझ नहीं होगा, घर बोझ कब होगा, जब पूरा घर बन जाएगा तब। हाँ, पूजा पाठ नहीं हुआ है इसलिए हम लोग वहाँ पर खाना नहीं बना सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर दिखाते हैं मेरा खाना कैसे बन रहा है। पहले देखिए पूरा लोकेशन, देखिए घर का लोकेशन पूरा टूट के चौदी चार हो गया है, लेकिन इसमें खाना बनाने में बहुत ही मज़ा आ रहा है। देखिए बंदरुआ को, देखिए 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 बंदरुआ <laughs> देखिए बंदरुआ क्या कर रहा है मेरा। तो दोस्तों चलिए दिखाते हैं अंदर। ये देखिए खड़बड़ खिड़बीड़ खड़बड़ खिड़बीड़ खड़बड़ खिड़बीड़ खड़बड़ खिड़बीड़। देखिए यहाँ पर खाना बना है, यहाँ पर मेरा बेटा है कि चड्ढी उड्ढी पहना है, स्ट्राइक ना आया है मेरे चैनल पर। ये बाप रे बाप, देखी आश्विन, अरे मैया राजा बेटा हमन का आई, अरे दादा केना हंसेलन होई, नजरा आ जाइबा हो। अरे अरे तो देखिए दोस्तों इधर खाना बन रहा है, अभी मिट्टी मिट्टी है, साफ नहीं हो सकता। और इधर, इधर हमारा बेड था, इधर बक्सा था, इधर अभी देखिए सब फैला फैला। और दोस्तों तो दोस्तों आप सभी को ये मेरा सपनों का घर कैसा लगा जरूर बताइएगा। मनो खुला में कैसा लग रहा है, और यहाँ पर बनाने खाने में का मज़ा कुछ अलग ही है, मनो बहुत ही अच्छा लग रहा है दोस्तों, ये नहीं कह रहे हैं, बहुत अच्छा लग रहा है। उससे उस घर में से अच्छा इसी घर में लग रहा है, लेकिन क्या बताएं मजबूरी है, सांप उपा रहे थे। अगर ठंडी का दिन रहता तो चल जाता, ये सब साफ रहता तो हम इसको जानने नहीं देते, इसी में रहते, उसको छत लगवा देते तब उसमें जाते। लेकिन क्या बताएं दोस्तों, मजबूरी है, कुछ भी करवा सकती है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए बाय बाय।